Hello dear students and welcome in reasoning class. स्वागत है आप सभी का रीजनिंग क्लास में ऑन GATE ACADEMY। सबसे पहले आपको बताना चाहूँगा कि आज हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं पजल पर, या पजल की फिफ्थ क्लास है जो कि हमारे Selection Based पजल्स हैं। हम उन पे डिस्कशन करेंगे कि Selection Based पजल्स पे क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व किया जाता है, कैसे आसान बनाया जाता है एंड कैसे हम तरीके से इस टाइप के क्वेश्चंस पे फोकस कर पाएंगे। देखिए, RRB JE के लिए हम लोग टारगेट कर रहे हैं, 7900 वैकेंसीज थी और लास्ट ईयर मतलब लास्ट टाइम जब आ, हमने क्वेश्चंस देखे थे 2019 में, तो पजल्स के बहुत जबरदस्त क्वेश्चंस यहाँ पर रखे गए थे, तो इसीलिए हम लोग पजल पे थोड़ा ज़्यादा प्रैक्टिस कर रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर ट्रिपल सेवन में आपको CBT 1 एंड 2 को टारगेट करते हुए पूरा कंप्लीट सिलेबस मिल जाएगा। आपको क्या करना है, सब्सक्रिप्शन लेना है, ठीक है, और CBT 1 और 2 दोनों एग्जाम्स के लिए आप तैयारी करेंगे। एंड CBT 1 के लिए अगर आप करना चाहते हैं तो फोर डबल नाइन में आपको पूरा पैकेज मिल जाएगा। पढ़ते हैं आगे आज के पहले क्वेश्चन में। ये जो क्वेश्चन है ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, जिसमें कह रहा है seven students M N O P A B C going for a summer vacation in different cities Auli, Lonavala, Goa, Manali, Rishikesh, Mussoorie and Gangtok. They like different sports, skiing and rafting, scuba diving, trekking, camping, cycling and skydiving. The one who likes cycling is going to Gangtok. मतलब अब सबके अलग-अलग केस दिए हुए हैं, कौन कहाँ जा रहा है, कौन किस सिटी के लिए ट्रेवल कर रहा है, ठीक है, समर वेकेशंस के लिए, और क्या-क्या वो स्पोर्ट्स एक्टिविटी कर रहे हैं, वो सब दिया हुआ है। फिर कोई पूछ रहा है आपसे लास्ट में who is going to Lonavala, Lonavala कौन जा रहा है। हम बढ़ते हैं आगे, क्वेश्चन को समझेंगे बहुत ही तरीके से एंड एक एक कंडीशन को थोड़ा ध्यान से हम लोग क्लियर भी करेंगे। तो चलिए बिना देरी किए हम लोग करते हैं इस क्वेश्चन को सॉल्व। सबसे पहले बोला सेवन फ्रेंड्स, तो हम सेवन फ्रेंड्स के नाम लिखते हैं M N O P A B and C. यहां पर हो गया। Going for the summer vacation in the different cities, अलग अलग सिटी के लिए जा रहे हैं और वो अलग अलग सिटीज हैं औली, लोनावाला, गोवा, मनाली, ऋषिकेश, मैसूर एंड गैंगटॉक। अब कह रहे हैं दे लाइक डिफरेंट स्पोर्ट्स, अलग अलग स्पोर्ट्स यानी skiing, rafting, scuba diving, trekking, camping, cycling and sky diving. The one who likes cycling is going to Gangtok. हमें नहीं पता कौन है, तो अभी हम एक काम करते हैं, हम लोग यहाँ पर लिखते हैं सिटी, कौन किस सिटी के लिए जा रहा है, एंड, uh, फिर लिखते हैं स्पोर्ट्स।
क्लियर? अब आपको एक चीज करनी है, क्या आप सबसे पहले ध्यान से देखिएगा किसके बारे में क्या डेटा दिया है और क्या नहीं दिया है, उसके हिसाब से वैल्यूज पुट करेंगे, मतलब हम लिखते जाएँगे क्वेश्चन को। फिर लिखा है the one who like cycling is going Gangtok, तो हम लिख सकते हैं गैंगटॉक सिटी को जो जा रहा है वो साइकिलिंग कर रहा है, ठीक है, क्या कर रहा है, साइकिलिंग। फिर लिखा है A is going to Goa, A कहाँ जा रहा है, गोवा के लिए, तो हमें जिसका क्लियर है हम उसको लिखते हैं ए गोवा के लिए जा रहा है। M does not like scuba diving, यानी M does not like scuba diving, तो आप ये देखिए M does not like scuba diving, M को नहीं पसंद। फिर लिखा है एन लाइक्स ट्रैकिंग, तो एन लाइक्स ट्रैकिंग, तो आप यहाँ लिख दीजिए trekking, T R E double K I N G, trekking, यानी एन का क्लियर है, एन ट्रैकिंग के लिए जा रहा है। The one who are going to Auli and Rishikesh likes skiing and river rafting, uh, sorry rafting respectively, not river rafting, rafting respectively, यानी जो औली जा रहा है वो लाइक कर रहा है स्कीइंग एंड ऋषिकेश वाला, uh, राफ्टिंग। जो औली के लिए जा रहा है वो कर रहा है स्कीइंग, ये लिखा है ना, और जो ऋषिकेश जा रहा है वो क्या कर रहा है, राफ्टिंग। ये भी हमें क्लियर हो गया, औली वाला स्कीइंग एंड जो ऋषिकेश जा रहा है वो राफ्टिंग कर रहा है। अब नेक्स्ट आपको और क्या दिया है उस पे चलते हैं। The one who is going to Manali does not like camping, skiing and rafting and scuba diving. अरे बाप रे, तो यानी एक चीज क्लियर है, जो मनाली जा रहा है उसको क्या क्या नहीं पसंद है। Manali does not like camping, skiing, rafting, rafting and scuba diving. हमने इसको साइड में यहां पर लिख लिया। M is going to Mysore, M is going to Mysore. कह रहा है C likes camping and is not going to Rishikesh and Auli. C likes camping, तो C likes camping but C जो है तो ऋषिकेश औली तो जा ही नहीं सकता। C likes camping and is not going to Rishikesh and Auli, possible ही नहीं है, क्योंकि जो ऋषिकेश जा रहा है वो राफ्टिंग कर रहा है, जो औली जा रहा है वो स्कीइंग कर रहा है, ये तो क्लियर है। तो बेकार का कंडीशन दिया हुआ है। The one who is going to Mysore likes sky diving, यानी स्काई डाइविंग आपका कौन कर रहा है? एम, स्काई डाइविंग, क्लियर है। O likes cycling, O likes cycling, तो देखिए साइकिलिंग किसको पसंद थी? जो गैंगटॉक, इतना हमारा क्लियर है। B is going to Rishikesh, B is going to Rishikesh, तो B is going to Rishikesh, B का यहां हो गया, और ऋषिकेश मतलब राफ्टिंग। अब देखिए ऑली एंड स्कीइंग केवल एक ही जगह बचा है यहां पर, तो ये पी हो गया ऑली एंड स्कीइंग। अच्छा और क्या बचा है? स्कूबा, स्कूबा बचा है, स्कूबा डाइविंग, तो स्कूबा डाइविंग, अ, ठीक है, स्कूबा डाइविंग यहाँ हो गया ए, खत्म क्वेश्चन। अब देखिए मनाली कौन जाएगा? कैंपिंग नहीं जा सकता, यहां जा सकता है, तो एन हो गया मनाली। अब सिटी कौन सी बची है हम उस पर बात करेंगे। तो सिटी आपकी मैसूर हो गई, हो गई, ऋषिकेश मनाली गोवा, ऋषिकेश मनाली गोवा हो गई, लोनावाला नहीं हुई, तो C is going to Lonavala. तो पूछा क्या है, who is going to Lonavala? Option A, C is going to Lonavala. देखिए कितना इजीली ये क्वेश्चन आपका सॉल्व हो गया, हमें बहुत ज्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ी, इजीली हम लोगों ने इस क्वेश्चन को अप्रोच भी कर लिया। चलिए बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number two, question number two में क्या, क्या कह रहा है? Seven person P Q R S T U V bought different items among T-shirts, shirts, jeans, caps, trousers, shoes and socks, but not necessarily in the same order. Each of them brought the different number of items 1, 2, 5, 6, 7 and 10.
Two person bought the same number of items. ठीक है, तो देखिए यहाँ पर कैंडिडेट्स कौन कौन है, P Q R S T U V. कितने लोग हैं यहाँ पर? सेवन कैंडिडेट्स हैं। और ये जो सेवन कैंडिडेट्स हैं बहुत डिफरेंट आइटम्स। देखिए डिफरेंट आइटम्स में आपकी टी शर्ट है, फिर आपसे कह रहे हैं शर्ट, फिर आपसे कह रहे हैं जीन्स, जीन्स के बाद है कैप्स, कैप्स के बाद आता है ट्राउजर, एंड ट्राउजर के बाद शूज एंड सॉक्स। क्लियर है? और इनके डिफरेंट डिफरेंट आइटम्स ये लोग परचेज करते हैं क्वांटिटी में। क्वांटिटी या तो one two five, one two five six seven and ten. Quantity एक दो तीन चार पाँच छः, छः पॉसिबिलिटीज बन रही है। तो that means कुछ और भी होगा। Two percent bought the same number of items, यानी हो सकता है सात जीन्स सात, अ, सात ट्राउजर्स हो, या सात शर्ट सात सॉक्स हो, इस तरह से आपको दे दिया होगा। अब आपको करना क्या है, पहले सबसे पहले कैंडिडेट्स को फिक्स करना है। यहाँ पर P Q R S T U V. अब हम ये पता करते हैं कौन क्या परचेज कर रहा है। आइटम, आइटम का नाम यहाँ पर आ जाएगा जो भी उन्होंने परचेज किया होगा। अब हम लिखते हैं क्वांटिटी, क्वांटिटी हम लोग यहाँ लिख लेते हैं। अब डेटा हमारा थोड़ा पजल वे में दिया गया होगा, हम उस पजल वे में डेटा को अरेंज करेंगे एंड समझने की कोशिश करेंगे। किस तरीके से समझा जा सकता है, अब आप इसको समझने की कोशिश कीजिए। क्यू बॉट वन शर्ट, यानी क्यू का क्लियर है, क्यू ने क्वांटिटी की बात करें तो वन शर्ट परचेज की है। क्यू ने क्या किया है, वन शर्ट परचेज की है। टी बॉट सिक्स आइटम्स, पता नहीं क्या परचेज किया बट सिक्स आइटम्स परचेज किया है। Q bought one shirt, shirt तो वन थी। The difference in the number of the items that R and V bought is three. समझिएगा, आर और वी जो भी बॉट कर रहे हैं उनके बीच जो आइटम्स का डिफरेंस है वो कितना है, 3। तो पॉसिबिलिटी क्या है, 5 एंड 2 हो सकता है। अब 5 वी है या कौन है पता नहीं, तो पॉसिबिलिटी है 5 और वी हो सकता है, ठीक है। उनके बीच के डिफरेंट का आइटम्स 3 है, तो इन दो का 3 नहीं हो सकता, इन दो का 4 हो जाएगा, इन दो का 4 हो जाएगा, इन दो का डिफरेंस कितना हो जाएगा 2, इन दो का डिफरेंस कितना हो जाएगा 10। तो आपसे कह रहा है जो आइटम्स वो लोग परचेस कर रहे हैं उनका जो डिफरेंस है वो 3 है। 7 एंड 10 भी हो सकता है, दूसरी पॉसिबिलिटी। अब 10 वी कर रहा है, आर कर रहा है, कुछ नहीं पता हमें, क्लियर है। अब यहाँ लिखा है P and S bought the same number of items but do not buy caps, यानी पी और एस के सेम नंबर ऑफ आइटम्स है। पी और एस क्या कर रहे हैं, same number of items purchase कर रहे हैं, बट पी और एस में से दोनों में से कोई भी क्या परचेज नहीं कर रहा है, कैप परचेज नहीं कर रहा है। हमें इतना क्लियर हो गया, do not buy caps. S and U bought trouser and shoes respectively, S trousers, U shoes. S bought trousers और you bought क्या, शूज। हमें ये भी क्लियर हो गया। अच्छा, जो ट्राउजर्स हैं और जो जितने भी होंगे, पी ने भी उतने ही आइटम्स खरीदे हैं, बट वो आइटम कुछ और होगा। The number of socks bought is, is more than the number of trouser, यानी the number of socks bought more than the number of trouser, यानी ट्राउजर जितने भी खरीदे जाएँगे सॉक्स उससे ज्यादा खरीदे जाएँगे। फिर लिखा है there are 5 more jeans than that of shoes. अगर हम जीन्स की बात करें तो जीन्स जो है वो शूज से, शूज मान लीजिए एक्स है तो जीन्स हो जाएँगी x plus five, five more jeans that of of shoes. We bought odd number of items, यानी वी जो भी बॉट करेगा ऑड नंबर ऑफ आइटम्स होंगे, यानी 1 तो नहीं हो सकता क्योंकि 1 तो ऑक्यूपाइड है, तो वो क्या क्या हो सकते हैं, आपका 5 हो सकता है वी का, वी का आपका 7 हो सकता है, या तो वी 5 आइटम्स बॉट करेगा या 7। अच्छा 1 भी, 1 नहीं हो सकता, 1 हो गया, 5 और 7 ही बचता है। वी या तो 5 या 7।
Clear? The difference between the number of items S and T is at least 2. यानी अब S और T जो भी आइटम्स परचेज कर रहे हैं, S and T के बीच का जो डिफरेंस है वो 2 प्लस है। अब 2 प्लस वो कितना भी हो सकता है, 8 भी हो सकता है, ठीक है, 2 प्लस है, इतना क्लियर है। अब हमें करना क्या है, अब हमें इस डेटा को बड़े ध्यान से पहले समझना है, तब जाके ये क्वेश्चन हमारा सॉल्व हो जाएगा। यानी क्वेश्चन टोटली पजल्ड है, मतलब जिसको बोलते हैं ना पजल, बहुत ही जबरदस्त लेवल का पजल है और इस पजल को हमें समझना पड़ेगा। प्लीज ध्यान से समझिए। डियर, यहाँ पर हमें दो चीजों की क्लियरिटी और मिलती है, मैं बताता हूँ क्या, अगर आप थोड़ा सा ध्यान से देखोगे। हमें कहा गया था यहाँ पर जो आर है और जो वी है, वी के बारे में देखिए बोला था क्लियरली, कहाँ पर है हमारा वो वाला point, we bought odd number of items. अब देखिए वी वन तो नहीं हो सकता क्योंकि शर्ट की क्वांटिटी 1 थी। We odd number of items या तो 5 या 7। हम कहते हैं अगर वी 5 या 7 होगा तो आर और वी का डिफरेंस, अगर वी मान लीजिए 7 है, एक पॉसिबिलिटी तो ये हो गई, और वी हो सकता है 5 हो जाए। अब आर और वी को लेकर एक पॉइंट यहां पर दिया गया था, आप उसको भी समझ लीजिए। यहां पर बोला गया द नंबर ऑफ सॉक्स, ये तो हो गया एस एंड यू पी, ये भी ठीक है। अब देखिए the difference in the number of the items R and V bought is 3, R and V bought is 3। तो देखिए 7 में से 3 गए तो 4 नहीं पॉसिबल है, तो यानी आर हो जाएगा 10, वी अगर 7 होगा तो। और अगर आप डिफरेंस 3 देखेंगे तो आपका आर कितना होने के चांसेस है। अब देखिए डिफरेंस 3 या तो 4 या 10, अब 5 से डिफरेंस 3 या तो 2 या फिर 8, 8 है नहीं तो यानी आर हो जाएगा 2। तो यानी आर की पॉसिबिलिटी क्या है कि नंबर ऑफ आइटम्स परचेज करने की है 2। क्लियर है। अब आप एक चीज देखिएगा, शर्ट का तो क्लियर था, शर्ट तो एक ही परचेज की गई है। अब यहाँ पर आर का क्या क्लियर होगा अभी हमें ये नहीं पता पड़ रहा है। देखिए बट पी और एस में से दोनों में से कोई भी कैप्स परचेज नहीं कर रहा है। अच्छा अब एक चीज और देखिएगा, हमसे कह रहा है टी और एस के बीच में जो डिफरेंस है आइटम्स का वो 2 से ज्यादा है, टी और एस। तो अब आपको समझना ये है कि अगर आप टी और एस ले रहे हो तो अब आप देखिए वो एक तो नहीं हो सकता, एक के साथ तो नहीं हो सकता, क्यों? क्योंकि एक तो पोजीशन ऑक्यूपाइड है, और टी और एस में जो डिफरेंस है वो 2 से ज्यादा है। तो टी का अगर हमें क्लियर है कि 6 है तो एस की पॉसिबिलिटी क्या-क्या बन सकती है। एस देखिए 2 भी हो सकता है, फाइव नहीं हो सकता, वन ऑलरेडी ऑक्यूपाइड है, सिक्स नहीं हो सकता, सेवन नहीं हो सकता, या फिर एस टेन हो सकता है। दो पॉसिबिलिटी है, क्योंकि एस और टी के बीच का डिफरेंस हमारा दो से ज्यादा है, तो दो पॉसिबिलिटी हमारी यहाँ पर बन जाती है। अब देखिए एस या तो टू होगा या फिर टेन होगा, एस या तो टू होगा या फिर टेन होगा। डियर एक पॉइंट आप यहां पर और देखिएगा, ये जो सॉक्स है वो ट्राउजर से ज्यादा है, राइट? और ट्राउजर कौन परचेज कर रहा है? ट्राउजर परचेज कर रहा है एस, और एस अगर ट्राउजर परचेज कर रहा है तो पी भी उतनी ही क्वांटिटी परचेज कर रहा है, ये भी क्लियर है। अगर हमारे सॉक्स ट्राउजर से ज्यादा है और एस ट्राउजर परचेज कर रहा है तो एस कभी भी टेन नहीं हो सकता, क्योंकि टेन तो मैक्सिमम क्वांटिटी है। तो एस कितना हो जाएगा? टू, और यहां पर पी की क्वांटिटी भी कितनी हो जाएगी? टू। और अगर टू हो गई तो टी की पोजीशन तो हमारी सिक्स थी, तो यानी सॉक्स जो है वो ट्राउजर से ज्यादा परचेज किए गए, ठीक है। अब पी जो है वो कैप परचेज नहीं कर रहा। अच्छा देखिए ये वाला तो क्लियर हो गया, सॉक्स जो भी होंगे वो ट्राउजर से ज्यादा है, यानी अब सॉक्स जो भी होंगे, सॉक्स आपके सिक्स भी हो सकते हैं। सॉक्स, चलिए सॉक्स की बात कर रहे थे, सॉक्स के लिए रख लेते हैं सॉक्स। अच्छा ट्राउजर हमारे कितने हैं? टू आए, तो सॉक्स कितने हो सकते हैं? फाइव हो सकते हैं, सिक्स हो सकते हैं, सेवन हो सकते हैं, टेन भी हो सकते हैं। सारी ही पॉसिबिलिटीज अभी हमारी ओपन है, क्लियर है। अब जो टी और एस के बीच में जो डिफरेंस था वो दो से ज्यादा था, ये वाला पॉइंट हमारा क्लियर हो गया है, क्लियर है। अब देखिए शूज जितने भी परचेज किए जाएंगे, जींस उससे पांच ज्यादा परचेज की जाएंगी। तो आप देखिए शूज अगर जितने भी परचेज किए जाएंगे, जींस उनसे पांच ज्यादा परचेज की जाएंगी। अगर हम शूज की बात करें, शूज अगर हमारे पास एक होता तो जींस हो जाती छह, क्लियर है, क्योंकि शूज अगर एक्स है तो जींस एक्स प्लस फाइव है। अगर शूज हमारे पास दो होते तो जींस हमारे पास हो जाएंगी सात, ठीक। उसी तरह से शूज अगर हमारे पास पांच हो जाएंगे तो जींस हमारे पास कितनी हो जाएंगी? टेन। और शूज इससे ज्यादा हो नहीं सकते, शूज या तो एक या दो या पांच। अब आप एक चीज देखो बच्चा, शूज की अगर हम बात करें तो शूज यहां पर है, तो एक और दो तो ऑलरेडी ऑक्यूपाइड है, तो शूज कितने हो गए? पांच। तो क्लियर है कि जींस कितनी हो जाएंगी? दस हो जाएंगी। जींस कितनी हो जाएंगी? दस। शूज अगर पांच है तो जींस हमारे पास कितनी हो जाएंगी? दस हो जाएंगी, ठीक है। अब दस जींस कौन परचेज कर सकता है? देखिए वी का तो क्लियर है, या तो पांच या सात, तो वी यहां पर है तो वी के लिए तो क्लियर हो गया सात, तो बचा हुआ दस कहां पर आ गया? यहां पर। और दस कौन परचेज कर रहा है? जींस परचेज कर रहा है, ठीक है। अब वी का हमें क्लियर था, तो अब हम चलते हैं सॉक्स जो थे वो ट्राउजर से ज्यादा थे, ठीक है, अब हमारे ट्राउजर कितने हैं, दो, तो सॉक्स के लिए तो पॉसिबिलिटी अभी है। अच्छा, आर और वी के बीच में आइटम्स का जो डिफरेंस है वो हमारा थ्री है, तो are and we के आइटम्स के बीच देखिए डिफरेंस थ्री आ गया। तो हमारा ये तो पूरा हो गया। अब हम बात करते हैं आइटम्स की कि कौन सा आइटम कहाँ पर आएगा। देखिए जीन्स हो गई हमारी टेन, शूज हमारे हो गए कितने, शूज हमारे हो गए पांच। कैप की बात करेंगे तो कैप पी नहीं परचेज करेगा, एस नहीं परचेज करेगा, पी और एस कैप नहीं परचेज करेंगे तो कैप, अब देखिए कैप की बात करें तो कैप यहां भी आ सकती है। अच्छा एक काम करते हैं, थोड़ा सा रफ कर देते हैं। कैप आपकी यहां भी आ सकती है और कैप आपकी यहां भी आ सकती है, दो पॉसिबिलिटी बनी। ठीक है, हमारी दो पॉसिबिलिटी बन रही है कैप के लिए। अच्छा और क्या बन रहा है, कैप तो क्लियर है। सॉक्स के लिए क्या क्या पॉसिबिलिटीज है, सॉक्स ट्राउजर से ज्यादा है तो आपके ट्राउजर हैं दो, तो देखिए सॉक्स दो तो नहीं हो सकते, और सॉक्स अगर ट्राउजर से ज्यादा है तो वो सिक्स भी हो सकते हैं और सेवन भी, तो यहाँ ट्राउजर भी आ सकता है। Sorry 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 socks आ सकता है, सॉक्स ट्राउजर से ज्यादा है, ट्राउजर तो लिखा हुआ ही है, तो यहाँ आ जाएगा S O C K S, S O C K S, हमें नहीं पता कौन सा कहां पर होगा। अब हमारे पास बचा क्या, तो देखिए आपसे पूछा टी शर्ट्स की बात करी है, बाकी सब नंबर ऑफ आइटम्स क्या है, तो देखिए जो टी शर्ट्स है, अच्छा एक चीज और देखिएगा, सॉक्स हमारे ट्राउजर से ज्यादा है और कैप ये परचेज करेगा नहीं, तो सॉक्स हमारे यहाँ आ नहीं सकते क्योंकि ट्राउजर एंड सॉक्स बराबर नहीं है, सॉक्स ज्यादा है ट्राउजर से। तो अब हमारे पास जो बचा वो बचा टी शर्ट, तो टी परचेज करेगा, पी परचेज करेगा टी शर्ट। यहां पूछा who among the following bought maximum number of items, तो आप देखिए सबसे ज्यादा maximum number of items purchase किसने की, आर ने, तो R is the correct answer, यानी हमारे यहां पर करेक्ट आंसर जाता है बी, ऑप्शन बी यानी आर। तो अभी आज आपने समझा होगा कि जब कभी भी पजल्स के क्वेश्चंस आते हैं तो नो डाउट थोड़ा धमाका सा बच जाता है, हो जाता है, धमाकेदार क्वेश्चंस होते हैं, कंडीशंस, अगर ऐसे पजल आते हैं तो मैं ये जानता हूं कि वो टाइम ले जाएगा, और अगर आपको टाइम सेव करना है, चीजों को क्लियरिटी से देखना है, then you have to work hard, आपको अच्छे से वर्क करना होगा, अच्छे से क्लियरिटी से काम करना होगा, चीजों को ध्यान से देखना होगा, तब जाकर आप इस टाइप के पजल्स को आसान बना पाएंगे, ये बात पक्की है। अदरवाइज पजल बेटा एक बहुत डिफिकल्ट टॉपिक है, अच्छे अच्छे, अ, मतलब इसमें ढेर हो जाते हैं क्योंकि क्वेश्चंस नहीं निकलते हैं। तो मैंने तो क्वेश्चन यही सॉल्व कर दिया था, मैंने क्वेश्चन आगे स्पेस बनाया था क्वेश्चन नंबर टू के लिए, जो कि हमने इस पेज पर सॉल्व कर लिया है। तो चलिए आज की क्लास हम लोग यहीं खत्म करते हैं। Thank you very much, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, और नेक्स्ट क्लास में हम लोग बहुत अच्छे से चीजों को क्लियरिटी से और सीखेंगे। तो बने रहिए मेरे साथ रीजनिंग क्लासेस में। आपका reasoning faculty Ankit. Thank you and good luck.